जिस एतिहासिक पल का पूरी दुनिया को इंतजार था वो घड़ी आ गई तमाम महमान पहुंच चुके थे और इस बीच ठीक अपने तैस समय पर पीम नरेंद्र मोदी ने मंदिर परिसर में प्रवेश लिया धोती और क्रीम कलर का कुड़ता इसी कलर का मिलता जुलता सदरी और कंधे पर सफेद पटका कुछ इसी अंदाज में रेड कार्पिट पर चल कर पीम मोदी शुभ महुरत में मंदिर में दाखिर हुए लेकिन सब की नजर पीम मोदी के हाथों पर थी क्योंकि पीम मोदी के हाथों में कुछ खास था भगवान राम के लिए मोदी क्या लेकर पहुँचे थे ये हर कोई जानना चाहता था प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी प्रयान प्रतिस्था के लिए मंदर पहुँचे तो उनके हाथों में एक विशेश थाली थी पीम मोदी के हाथों में जो थाली थी उसमें च्छात्र और एक लाल चुनरी थी पियमोदी इस विश्य स्थाली को लेकर गर्भ ग्रह तक गए इसके बाद उन्होंने इस थाली को पुजारी को सौप दिया बतादी के उध्या में राम मंदिर परिसर में राम लला की प्रान प्रतिस्था का अनुस्थान तै मुहुरत पर शुरू हुआ राम मंदिर परिसर में पियमोदी खुद पूजा पर बैठे उनके बगल में आरेसेस प्रमुख मोहन भागबत भी बैठे दिखाए दिये जिसके बाद मंतरो चार के साथ प्रान प्रतिस्था का अनुस्थान शुरू हुआ ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी